लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और मंत्री तेज प्रताप यादव ने चुनावी नतीजों पर बड़ा बयान दिया है। खगड़िया में तेज प्रताप यादव ने कहा कि बीजेपी भले ही एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ चुनाव जीतने में सफल हुई हो, लेकिन बिहार में बीजेपी की दाल गलने वाली नहीं है।
चुनाव में हार जीत होता रहता है, ठीक है, और जीत हुई है। और खासकर बिहार की बात की जाए तो बिहार से बीजेपी सफाया हो गया। बिहार में जब तक इंडिया महागठबंधन और हम लोग सब लोग हैं तब तक तो उनका दाल गलने वाला है नहीं, खासकर भाजपाइयों का।
तो इस पर तमाम जानकारी के लिए संपादक अशोक मिश्र जी इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। अशोक जी, कल तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार बनी, बीजेपी कल और सत्ता पक्ष में आ रही है कल से, लेकिन ऐसे में इंडिया गठबंधन में खलबली मची हुई है। इंडिया गठबंधन के ही दलों की तरफ से अब ये जो बयान सामने आ रहे हैं, इनके जो सुर है वो बदले बदले नजर आ रहे हैं। क्या लगता है अब इंडिया गठबंधन कम से कम आज से ही अपना सुर बदलेगी, अपना तेवर बदलेगी, या फिर वही रवैया अपनाए रहेगी?
देखिए, स्वाभाविक है, जीत जब होती है तो सारी गलतियाँ छिप जाती हैं, लेकिन जब हार होती है तो हार का सेहरा या हार का ठीकरा नेतृत्व पर ही पड़ता है।
जी।
और यही वजह है कि अभी जो हार हुई है तीन राज्यों में, उसमें ये कहा जा रहा है इंडिया गठबंधन के दल के नेताओं के द्वारा कि ये Congress की हार है।
जी।
स्वाभाविक है भी, चूंकि Congress इन तीनों राज्यों में सत्ता में थी या या मुख्य विपक्ष की भूमिका में थी, तो Congress की जवाबदेही ज़्यादा थी और Congress ड्राइविंग सीट पर भी थे। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे खुद इसके इसका नेतृत्व कर रहे थे इस चुनाव का। तो इस चुनाव परिणाम ने Congress को जहां बड़ा झटका दिया ही है, इंडिया गठबंधन के नेताओं को भी झटका दिया है। और एक जो उम्मीद, चूंकि अभी भी Congress बड़ी पार्टी है, अगर Congress की तीन दो राज्यों में हुकूमत गई है तो एक राज्य में उसकी हुकूमत आई भी है, लेकिन इन सब के बावजूद कह सकते हैं कि जो उम्मीद थी उस उम्मीद पर Congress खड़ी नहीं उतरी है उसकी कसौटी पर।
जी।
और यही वजह है कि जो गठबंधन दल के नेता हैं वो मायूस हैं और वो इसका ठीकरा Congress पर फोड़ रहे हैं। लेकिन अब एक बात ये तो तय है निशु कि जो ये चुनाव परिणाम आया है, इस चुनाव परिणाम से बीजेपी का मनोबल बढ़ा हुआ है और विपक्षी दलों के नेता हताश में हैं, निराश हैं और उन्हें लगता है कि जब तक पूरी विपक्षी एकता मजबूत नहीं होती है तो नरेंद्र मोदी को हराना नामुमकिन है।
जी।
हालांकि आज विजय कुमार चौधरी के बयान को अगर आप देखें या बिहार के अन्य किसी नेताओं के का बयान अगर आप देखें तो उनको लगता है कि बिहार में भले ही बीजेपी की दाल गलने वाली नहीं हो और बिहार में इंडिया गठबंधन काफ़ी मजबूत स्थिति में है दल के आंकड़े के मामले में और जातीय समीकरण के मामले में।
जी।
दूसरी बात है कि यहाँ Nitish कुमार जैसा एक नेता भी उनके पास जो है, जो सक्षम है, तो वैसी परिस्थिति में इनका मनोबल यहाँ पे बढ़ा हुआ है।
जी।
लेकिन अगर राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में देखें तो निश्चित रूप से विपक्ष को यह बड़ा झटका है और विपक्ष को अब सोचना पड़ेगा।
आ, जिस प्रकार से अशोक जी बयान सामने आ रहे हैं, घटक दलों के जेडीयू की नेताओं की भी बयान सामने आया, विजय चौधरी के भी बयान सामने आया, आरजेडी से भी बयान सामने आया, जिस तरीके से बयान सामने आ रहे हैं विपक्ष के नेताओं के, अशोक जी संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं, क्या लगता है इंडिया गठबंधन में टूट की संभावना है क्या?
अब अपने कैसे संतुष्ट रहेंगे लोग? हार में भी लोग संतुष्ट रहता है क्या? उसमें भी इस तरह की बुरी हार।
हम्म।
कल तक ये विपक्षी दल के नेता ही मान रहे थे कि यह सेमीफाइनल है। अभी जब सेमीफाइनल जो दल हार गया, जो पार्टी हार गई, जो टीम हार गई, उसको फाइनल में प्रवेश करने में तो कठिनाई होगी ही। और यही वजह है कि नेताओं के मनोबल जो है सो मनोबल का एहसास दिख रहा है, साफ तौर पर उनके चेहरे पर दिख रहा है। लेकिन इतना ज़रूर कहिए कि अभी भी बहुत कुछ बिगड़ा नहीं है और अभी भी विपक्षी एकता अगर मजबूत रूप से बन जाती है, नेताओं में, विपक्षी नेताओं में अगर आम सहमति बन जाती है और एक निशान और एक प्रोग्राम के आधार पर अगर वो चलते हैं तो निश्चित रूप से विपक्ष एक मजबूत स्थिति में होगी और वह सत्ता पक्ष यानी कि नरेंद्र मोदी को टक्कर दे सकती है।
जी। जी।
लेकिन इतना जरूर कहिए कि अब विपक्ष में भी बिखराव दिखेंगे आपको निशु, और ये अभी जल्दबाजी होगी कुछ भविष्यवाणी करना, लेकिन जो छोटे-छोटे दल हैं जो सत्ता के साथ रहना पसंद करते हैं या उनकी मजबूरी है, तो उनको लग रहा था कि इंडिया गठबंधन एक मजबूत गठबंधन होगा और वैसी परिस्थिति में वह उनके साथ रहेंगे।
जी। हम्म। जी।
लेकिन अब जो परिस्थितियां बदल रही हैं उससे ये हो सकता है कि कई राज्यों में जो छोटे-छोटे दल हैं वो चाहेंगे कि बीजेपी का वो दामन थामे और उसी के सहारे वो अपनी नैया।
जी। अशोक जी, अशोक जी, जब इंडिया गठबंधन बना, Nitish कुमार ने इनकी शुरुआत की और बिहार की ही धरती इंडिया गठबंधन की जननी रही, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, बहुत सारी मीटिंग्स हुई, Nitish कुमार धीरे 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 फीके पड़ते नजर आए, लाइट उनकी छवि पड़ती नजर आई। जिस प्रकार से Congress के जो रिजल्ट्स आए हैं तीन राज्यों में और चौथे राज्य में उन्होंने अपनी सत्ता बनाई है, क्या लगता है Nitish कुमार बने रहेंगे मजबूती से एक नए तेवर के साथ इंडिया गठबंधन में आएंगे या फिर बैकफुट पर जा चले जाएंगे?
पिछले दिनों जो Nitish कुमार के एक दो बयान आए हैं वो बयान विवादास्पद रहे हैं और इस बयान को लेकर के विपक्ष ने यानी कि बीजेपी ने उसे हाथों हाथ लिया है।
जी। जी।
चाहे आप देख सकते हैं कि जीतन राम मांझी का मामला हो या कई अन्य मामले हों, उनको लेकर के अभी Nitish कुमार की जो छवि है उस छवि में कहीं न कहीं कुछ कमी आई है।
जी। जी।
लेकिन इन सब के बावजूद भी Nitish कुमार एक सुलझे हुए नेता हैं, लंबे अरसे तक उनका मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री का अनुभव रहा है। वैसी परिस्थिति में Nitish को इग्नोर नहीं किया जा सकता है।
जी।
लेकिन अब सवाल यह उठता है कि क्या Nitish भी इस डूबती नैया का पतवार थामेंगे? अब सवाल यह उठता है कि Nitish भी यह ठीकरा अपने माथे पर लेंगे कि वो विपक्षी एकता को मजबूत करने में सफल नहीं हुए?
जी।
क्या Nitish भी इस कलंक को अपने माथे पर लेंगे कि नरेंद्र मोदी को वो परास्त नहीं कर पाए या एक सशक्त मोर्चा नहीं बना पाए?
जी।
इसलिए Nitish के सामने भी अब गंभीर संकट है। एक तरफ खाई है तो दूसरी तरफ पहाड़ है।
जी।
खाई इस मायने में है कि जो पिछला रिजल्ट है उस रिजल्ट के तहत अब Nitish को लग रहा है कि मोदी को हराना आसान नहीं है।
जी।
पहाड़ इसलिए है कि विपक्षी एकता को मजबूत करना, सभी विपक्षी दलों को एकजुट करना, एक निशान एक पहचान पर चुनाव लड़ना और एकजुटता के साथ पूरा दमखम दिखाना, इसमें कहीं न कहीं Nitish के साथ भी अब लाचार
जी। अशोक जी, जी जी तैयारी सभी पार्टियों ने की थी। अगर हम चार राज्यों के चुनाव की बात करें तो सभी पार्टियों ने पूरी दम लगा दिया, साम दाम दंड भेद सबने सब कुछ प्रयोग किया। कहाँ चूक रह गई Congress से, क्यों नहीं आगे बढ़ पाई Congress?
नहीं, यहाँ तो वहाँ तो इन चार राज्यों में Congress ही मुख्य मुख्य रूप से बीजेपी के सामने थी और Congress से जीतना बन पड़ा और उसने चुनाव लड़ा अपनी ताकत पर। लेकिन जो कांग्रेसी Congress का अंदरूनी विवाद है वह ले डूबा।
जी।
Congress की जो रणनीति थी वो सही रणनीति नहीं बन पाई। Congress में जनता की नब्ज को पहचानने में विफल रही और कह सकते हैं कि जनता के सामने Congress यह एक तरह से कहिए दिखाने में विफल रही कि नरेंद्र मोदी को और बीजेपी शासित जो मुख्यमंत्री हैं उनको वो परास्त करने में सक्षम होगी।
जी।
कहीं न कहीं Congress की जो नीतियां हैं वो नीतियां जनता नहीं समझ पाई या जनता को Congress के नेता नहीं समझा पाए। निश्चित रूप से इसका खामियाजा Congress को भोगना पड़ा है। लेकिन ऐसी भी बात नहीं, लोकतंत्र में इस तरह की बातें होती हैं। हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक का आप देख लीजिए, एक पूरब है और एक दक्षिण है।
जी।
आप देख लीजिए कि क्या वो तो दोनों राज्यों को Congress ने बीजेपी से ही छीना था। तो ऐसी बात नहीं है कि Congress की रणनीति सब जगह विफल ही रहती है।
जी।
अभी तेलंगाना को ही आप ले लीजिए तो Congress वहाँ पे जीती है।
जी।
Congress की के वोट बैंक में काफ़ी इजाफा हुआ, जहाँ दो अंकों में थी, अभी आप देख लीजिए कि Congress को वहाँ कितना वोट आया। लेकिन इन सब के बावजूद कह सकते हैं कि जो जीता वही सिकंदर।
जी।
और Congress को जो चुनावी ये हार देखनी पड़ी है, इसका खामियाजा Congress तो भुगत ही रही है, महागठबंधन के नेता भी भुगत रहे हैं और उनके समर्थक भी।
जी। जी।
जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अशोक जी आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।